तो आज के इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं मित्सुबिशी इलेक्ट्रिक के इस एयर कंडीशनर को। आप देख सकते हैं ये है एसी का इंडोर यूनिट। फ्रंट से इसका इंडोर यूनिट काफ़ी अच्छा दिखता है। ये मित्सुबिशी के मिस्टर स्लिम सीरीज का एसी है और इसका मॉडल नंबर है M S Y G N eighteen V F. ये एक वन पॉइंट फाइव टन का स्प्लिट inverter AC है और ये फाइव स्टार रेटिंग के साथ आता है। यहाँ बीच में मित्सुबिशी इलेक्ट्रिक की ब्रांडिंग दी गई है और साइड में मिस्टर स्लिम लिखा गया है। नीचे से ये एसी कुछ इस तरह का दिखता है। इसका फ्लैप क्लोज होने के बाद भी पीछे से आधा खुला ही रहता है। ये काफ़ी अजीब सा डिज़ाइन है और ये एसी के लुक को थोड़ा ख़राब करता है। देखने से लगता है कि बॉडी में एक पैनल ही मिसिंग है। यहाँ साइड में हमें इसके कुछ इंडिकेटर्स और स्विच दिए गए हैं। ये ऑपरेशन वाला इंडिकेटर एसी के ऑन होने पे ग्रीन कलर में ग्लो करना शुरू कर देता है। यहाँ नीचे में E O S W switch दिया गया है, जिसका मतलब है इमरजेंसी ऑपरेशन स्विच। इस स्विच को दबा के आप बिना रिमोट के ही एसी को ऑन कर सकते हैं। स्विच प्रेस करने पर एसी चौबीस डिग्रीज के डिफ़ॉल्ट टेम्परेचर पे ऑन हो जाएगा। इसके फ्रंट पैनल पे हमें कोई भी डिस्प्ले देखने को नहीं मिलता है, तो एसी से रिलेटेड डिटेल्स के लिए आपको इसके रिमोट को ही देखना होगा। लेफ्ट साइड से ये एसी बिल्कुल ही प्लेन है और यहाँ कुछ भी नहीं दिया गया है। राइट साइड में यहाँ इसका स्पीकर दिया गया है, जो कि रिमोट से बटन दबाने पे बीप साउंड प्रोड्यूस करता है। और इस इंडोर यूनिट का वेट बारह पॉइंट पाँच के जी है। आप देख सकते हैं ये है इस एसी का रिमोट। इस रिमोट में हमें काफ़ी बड़ा सा डिस्प्ले मिल जाता है, जो कि एसी से रिलेटेड सारे पैरामीटर्स को शो करता है और इसमें डे और टाइम भी शो होता है। रिमोट के ऊपर ऑन ऑफ और टेम्परेचर सेट करने के लिए कुछ बेसिक बटन्स ही दिए गए हैं, जिनका हम मैक्सिमम यूज़ करते हैं। रिमोट के बाकी बटन्स को एक्सेस करने के लिए हमें इस स्लाइडर पैनल को नीचे स्लाइड करना होगा। यहाँ हमें एसी को कंट्रोल करने के लिए बहुत सारे मोड्स के डेडिकेटेड बटन्स भी मिल जाते हैं। इस स्लाइडर पैनल को और नीचे करके आप इसके बैटरी कंपार्टमेंट को एक्सेस कर सकते हैं। इसमें हमें दो ट्रिपल ए बैटरीज को लगाना है और इसमें हमें मित्सुबिशी इलेक्ट्रिक ब्रांड के बैटरीज को भी फ्री दिया गया है। अभी हम एसी के आउटडोर यूनिट को देख लेते हैं। इसका आउटडोर यूनिट काफ़ी सिंपल और बड़ा सा है और इसे बॉक्सी डिजाइन दिया गया है। इस आउटडोर यूनिट का वेट बत्तीस के जी है। यहाँ साइड में मित्सुबिशी इलेक्ट्रिक का ब्रांडिंग दिया गया है और इसके पीछे ही एसी का इन्वर्टर कंप्रेसर लगा हुआ है। आगे हमें एक बड़ा सा फैन मिल जाता है जो कि हीट डिसिपेशन में हेल्प करता है। पीछे के साइड में इसके हीट एक्सचेंजर फिन्स दिए गए हैं। लेफ्ट साइड में भी हमें फिन्स मिल जाते हैं और इन्हें मेटल के ग्रिल से कवर किया गया है। इन फिन्स पे ब्लू फिन कोटिंग किया गया है, जिससे इन पे कोरोजन का असर कम होता है। और आप यहाँ देख सकते हैं इसके फिन्स भी स्लाइटली ब्लू कलर के दिख रहे हैं। हमने एसी को स्टैंड पे कुछ इस तरह से इंस्टॉल कराया है। ये आउटडोर यूनिट रूम से अटैच्ड बालकनी में ही लगा हुआ है। इंडिया में बिकने वाले मैक्सिमम ब्रांड्स के एसी में हमें पावर प्लग इंडोर यूनिट के पास ही मिलता है, पर मित्सुबिशी के इस एसी में आउटडोर यूनिट से इंडोर यूनिट को पावर सप्लाई दिया जाता है, तो आपको आउटडोर यूनिट के पास ही पावर प्लग और सॉकेट इंस्टॉल कराना होगा।
और उसके अकॉर्डिंग ही आपको आउटडोर यूनिट का इंस्टॉलेशन प्लेस डिसाइड करना होगा। डाइकिन के एसी में भी हमें सेम ऐसा ही सेटअप देखने को मिलता है और उसमें भी आउटडोर यूनिट से इंडोर यूनिट को पावर सप्लाई दिया जाता है। यहाँ साइड से कॉपर के पाइप्स इंडोर यूनिट के पास जा रहे हैं और पाइप्स के ऊपर फोम का इंसुलेशन दिया गया है। अभी हमने इस एसी को ऑन कर दिया है और इसका ये फिन ओपन हो रहा है। हमने इस एसी को एक सौ नब्बे स्क्वायर फीट के रूम में लगाया है और इतने बड़े रूम को भी ये टेन मिनट्स में ठंडा कर देता है। इस एसी में हमें हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों स्विंग्स का ऑप्शन मिल जाता है, तो आप एसी से निकलने वाले एयर को किसी भी डायरेक्शन में मोड़ सकते हैं। इस एसी के साथ आपको नॉइस लेवल का भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि लोएस्ट फैन स्पीड पे एसी का ये इंडोर यूनिट सिर्फ अट्ठाईस डेसिबल का साउंड प्रोड्यूस करता है, जो कि काफ़ी कम है और इसका एयर थ्रो भी काफ़ी अच्छा है। फैन के फुल स्पीड पे ये रूम के कॉर्नर्स तक एयर थ्रो करता है और फुल स्पीड पे ये उनचास डेसिबल्स का साउंड प्रोड्यूस करता है। एसी के रिमोट पे हमें पावरफुल मोड का भी ऑप्शन मिलता है, जिसका यूज़ करके आप रूम को जल्दी कूल कर सकते हैं। अगर रूम में ज़्यादा लोग आ जाएं तो भी आप इस मोड का यूज़ करके रूम को जल्दी कूल कर सकते हैं। ये मोड एल जी के हाई कूल या विराट मोड के जैसा ही है। इस एसी में हमें दो डस्ट फिल्टर्स मिल जाते हैं, जो कि फ्रंट पैनल को ओपन करने के बाद दिखते हैं। फ्रंट पैनल को ओपन करने के लिए हमें एसी के दोनों साइड्स में लॉक्स दिए गए हैं। इन्हें आप इस तरह से ओपन कर सकते हैं। दोनों लॉक्स को ओपन करने के बाद हमें बस इस फ्रंट पैनल को ऊपर लिफ्ट करना है और ये पैनल ऊपर चला जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ ब्लू कलर के दो डस्ट फिल्टर्स लगे हुए हैं। आपको बस इन्हें बाहर निकाल के वॉश कर लेना है और ये क्लीन हो जाएंगे। फुल परफॉर्मेंस के लिए आपको इन डस्ट फिल्टर्स को पंद्रह दिनों में एक बार साफ़ कर लेना चाहिए। यहाँ आप इंडोर यूनिट के फिन्स और कूलिंग कॉइल्स को भी देख सकते हैं। इन्हीं से गुजर के रूम का एयर ठंडा हो जाता है। अब हम इस फिल्टर को अंदर लगा देते हैं। इस पैनल को आप बीच से खींच के बंद नहीं कर सकते हैं। बंद करने के लिए आपको दोनों साइड से इसे हल्का सा पुश करना है और फिर नीचे दबाना है। ऐसा करने से ये फ्रंट पैनल क्लोज हो जाएगा। इस एसी की मैक्सिमम कूलिंग कैपेसिटी पाँच हज़ार दो सौ वाट है, जो कि परफॉर्मेंस वाइज भी काफ़ी अच्छी है। इस एसी पे हमें वन ईयर की फुल वारंटी मिलती है। इसके इन्वर्टर पी सी बी पे हमें फाइव इयर्स की वारंटी मिलती है और इसके इन्वर्टर कंप्रेसर पे हमें टेन इयर्स की वारंटी मिलती है। मित्सुबिशी के एसीज काफ़ी पावर एफिशिएंट होते हैं और इस एसी में भी वो खूबी है। अगर आप इस एसी को एट आवर्स रोज चौबीस डिग्रीज या उससे ऊपर के टेम्परेचर पे यूज़ करेंगे तो आपका मंथली इलेक्ट्रिसिटी बिल वन थाउजेंड के अंदर ही आएगा। अगर आप एसी को अठारह डिग्रीज के आसपास के टेम्परेचर पे यूज़ करते हैं तो बिल ट्वेल्व हंड्रेड के ऊपर भी जा सकता है। ये A C completely made in Thailand है और इसे इंडिया में सीधे इंपोर्ट किया जाता है। इस वजह से इस पे इंपोर्ट ड्यूटी जैसे टैक्सेस भी लगते हैं और इसका प्राइस ज़्यादा हो जाता है। ये मॉडल आपको मार्केट में पचपन हज़ार के आसपास में मिल जाएगा। पर ओवरऑल इस एसी की क्वालिटी और कूलिंग काफ़ी अच्छी है और आप इसे ले सकते हैं। इसका बाइंग लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप इसे वहां से भी ले सकते हैं। पर आपको ये एसी लेने से पहले चेक करना होगा कि आपके एरिया में इसका सर्विस अवेलेबल है या नहीं, क्योंकि अभी भी मित्सुबिशी इलेक्ट्रिक इंडिया में ज़्यादा पॉपुलर नहीं है और सिर्फ मेजर सिटीज़ में ही ये कंप्लीट सर्विस प्रोवाइड करते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो अब मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।